Hello friends, welcome back to my channel. Christmas आ रहा है तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ बेक किया जाए। तो आज मैं बना रही हूँ red velvet cookies. Red velvet cake तो आपने ज़रूर खाया होगा। एक बार ये वाली क्विक और Easy Red Velvet Cookies की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना, आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ वन स्मॉल कप मेल्टेड घी। बेक करते समय हमें मेज़रमेंट का बहुत ध्यान रखना होता है, तो आप जिस कप से घी ले रहे हैं बाकी सारी चीज़ों को भी उसी कप से मेज़र करें। अब मैं इसी कप से 1.5 कप पाउडर शुगर ले रही हूँ। अब इसे हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें जाएगा one four teaspoon vanilla essence. अगर आपको वनीला फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ one four teaspoon red food colour. अब इसे भी हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम तब तक मिक्स करेंगे जब तक ये पूरे अच्छे से फ्लफ़ी ना हो जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें जाएगा दो कप प्लेन फ्लावर और मैदा, half a teaspoon baking powder और one four teaspoon baking soda. अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं यहाँ पे इसे हाथों से मिक्स कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें जाएगा मिल्क और विनेगर। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ वन टेबल स्पून मिल्क और इसमें अब जाएगा वन टीस्पून विनेगर। अब इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। विनेगर के जगह आप यहाँ पे लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे इसमें ऐड कर देते हैं। अब हम इसे मिक्स करते हुए इसका एक डो जैसा बना लेंगे। तो हमारा cookies का डो रेडी हो चुका है। अब हम इसे प्लास्टिक के ऊपर इस तरह से रोल कर देंगे और अब इसे हम एक घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए छोड़ देते हैं। एक घंटा हो चुका है और ये बहुत अच्छे से सेट भी हो चुका है। अब मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसे कट कर लिया है। अब मैं इसे ऑयल से ग्रीस किए हुए केक टिन में रख देती हूँ। आप यहाँ पे बेकिंग ट्रे का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे हम थोड़े दूर दूर पर ही रखेंगे, नहीं तो ये बेक होते समय एक दूसरे से चिपक जाएँगे। बस अब हमें इसे प्रीहीटेड अवन में 180 डिग्री पे 12 से 15 मिनट के लिए बेक करना है। तो यहाँ पे मैंने Microwave को कन्वेक्शन मोड पे 180 डिग्री पे प्रीहीट कर लिया है। अब इसे हम 15 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। सारी माइक्रोवेव्स की सेटिंग्स अलग होती है, तो आप उसके हिसाब से यहाँ पे टाइम को एडजस्ट कर सकते हैं। तो 15 मिनट हो चुके हैं और cookies बहुत अच्छे से बेक हो चुका है। अब मैं इसके ऊपर थोड़े से ब्लैक chocolate chips ऐड कर देती हूँ।
जिससे ये देखने में और खाने में और भी अच्छा लगे। इसे हम अवन से निकालते ही ऐड करेंगे। अगर cookies ठंडा हो जाएगा तो इसके ऊपर ये अच्छे से सेट नहीं हो पाएगा। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो 15 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं cookies कितने अच्छे से बेक हुआ है। तो आप भी इस Christmas कुछ डिफरेंट बनाइए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ENJOY कीजिए। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ बेल बटन दबाना ना भूलें। Thank you for watching.